वेलकम बैक स्टूडेंट्स, वी येर ओन यूट्यूब चैनल, ग्लोबल चॉक, तोड़े वी आर गोईंग तो डिसकर्स दी केमिस्ट्री इन न्यूज, आज कल जो केमिकल कमपाउंड बहुत न्यूज में है, वो है हाइड्रॉक्सी क्लोरो क्वीन, आएए देखते हैं इसक इसकर्णिशन को यूज किया जा सकता है, क्रोना वारस की ट्रीटमेंट के लिए, याने कोविट-19 की ट्रीटमेंट के लिए, फिर एक और न्यूज है, जिसमें हेल्थ मिनिस्ट्री ने रिस्टिक्ट किया है hydroxy chloroquine की sale और distribution न्यूज में है इंडिया hydroxy chloroquine प्रवाइड करेगा दूसरी कंट्रीज को hydroxy chloroquine 4-amino-quinoline का derivative है 4-amino-quinoline का structure हमने यहाँ slide में नीचे दिखा है 4-amino-quinoline से amodia queen, chloroquine और hydroxy chloroquine medicines बनाई जाती है इस वक्त हम सिरफ hydroxy chloroquine के बात में बात करेंगे hydroxy chloroquine का IUPAC नेम है 247 chloroquine 4-amino-pentyl-ethyl-amino-ethanol इसका brand name है लाक्विनिल यह कुछ और नाम से भी जाने जाती है like hydroxy chloroquine, hydroxy chloroquine sulfate, oxy chloroquine, oxy chloroquine, etc hydroxy chloroquine का इस्तेमाल malaria, rheumatoid arthritis, lupus और porphyria, catania, tarda diseases के लिए किया जाता है आखिर मैं आपसे request है कि किसी भी हालत में hydroxy chloroquine का इस्तेमाल बिना डॉक्टर की recommendation के ना करें इसके बहुत से side effects हो सकते हैं hydroxy chloroquine का molecular formula है C18, H26, CLN3O यानि कि इसके structure में 18 carbon, 26 hydrogen, 1 chlorine, 3 nitrogen और 1 oxygen रहते हैं इसका two dimensional structure हमने यहां draw किया है three dimensional structure हम आपको इस video के तुरू दिखाएंगे ऑंवास्टर करें高odel बिना करेंको, क्धूल hp माथ बिना ख़स में 18 coffee इसके तुरू ख़स्ते हैं कि अ´तर तुरू टरू है वろ में इसके सब्सक्ते हैं हुआ हुआ है हुआ है झाल झाल